अगर आप भी एनसीसी ज्वाइन करना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि एनसीसी क्या है, एनसीसी में किस तरह की ट्रेनिंग दी जाती है, एनसीसी ज्वाइन करने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहती है और आप किस तरह एनसीसी ज्वाइन कर सकते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी, क्योंकि इस वीडियो में हम यही सारे क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं एनसीसी के बारे में। तो एनसीसी का फुल फॉर्म होता है नेशनल कैडेट कोर, हिंदी में इसे राष्ट्रीय कैडेट कोर कहा जाता है। एनसीसी में स्टूडेंट्स को, कैडेट को मिलिट्री ट्रेनिंग दी जाती है और एनसीसी कॉलेज या स्कूल के स्टूडेंट्स के लिए ही होता है। एनसीसी की शुरुआत 1948 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर दिल्ली में है। एनसीसी का मेन मोटो है यूनिटी एंड डिसिप्लिन, यानी एकता और अनुशासन। कुछ इसके ऑब्जेक्टिव्स हैं जिसके बारे में जान लेते हैं, जैसे देश देश के यूथ को अनुशासित और देशभक्त सिटीज़न में चेंज करना, यूथ्स के अंदर लीडरशिप क्वालिटी को डेवलप करना और यूथ को डिफेंस एज अ करियर चुनने के लिए मोटिवेट करना, ये कुछ उसके ऑब्जेक्टिव्स हैं। अब जान लेते हैं एनसीसी में किस तरह की ट्रेनिंग दी जाती है। तो एनसीसी में, एनसीसी के टोटल तीन विंग्स हैं। तीन विंग्स में ये डिवाइडेड है, army, navy and air force. अगर आप NCC army ज्वाइन करते हैं तो आपकी ट्रेनिंग भी आर्मी से रिलेटेड ही होगी। अगर आप एनसीसी नेवी या एयरफोर्स ज्वाइन करते हैं तो आपकी ट्रेनिंग भी उसी के हिसाब से होगी। एनसीसी में सिर्फ फिज़िकल एक्टिविटी ही नहीं कराई जाती है, बल्कि और बहुत सारी तरह की एक्टिविटीज़ कराई जाती है, जैसे सिंगिंग, डांसिंग, एक्टिंग, इस तरह की कल्चरल एक्टिविटीज़ भी होती है। कैंप्स कराए जाते हैं जिसमें आपको कल्चरल एक्टिविटीज़, फिज़िकल एक्टिविटीज़, ये सारी एक्टिविटीज़ कराई जाती है। एनसीसी में दो डिवीज़न होते हैं, एक जूनियर डिवीज़न या जूनियर विंग्स और दूसरा सीनियर डिवीज़न या सीनियर विंग्स। जूनियर विंग्स और सीनियर विंग्स का यूज़ गर्ल्स कैडेट के लिए किया जाता है। जूनियर डिवीज़न की बात करें तो इस डिवीज़न में स्कूल के स्टूडेंट्स आते हैं जो नौवीं दसवीं के होते हैं। इस डिवीज़न में आने के लिए कैडेट की एज बारह से साढ़े अठारह के बीच में होनी चाहिए। जूनियर डिवीज़न के दौरान दो साल की एनसीसी ट्रेनिंग मिलती है, यानी इसका ड्यूरेशन दो साल का होता है। वहीं सीनियर डिवीज़न की बात करें तो इलेवन ट्वेल्थ या कॉलेज के स्टूडेंट्स आते हैं इसमें, यानी टेंथ पास आउट स्टूडेंट्स रहते हैं। एज लिमिट इसकी मैक्सिमम ट्वेंटी सिक्स ईयर्स होती है और इसके दौरान आपको तीन साल की एनसीसी ट्रेनिंग मिलती है, यानी इसका ड्यूरेशन तीन साल का होता है। अगर आप ग्रेजुएशन के दौरान एनसीसी ज्वाइन करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं। ऐसे में आप फ़र्स्ट ईयर में ज्वाइन कर सकते हैं और अगर आपकी ग्रेजुएशन की ड्यूरेशन चार साल है, चार साल का ग्रेजुएशन करते हैं तो आप अपने कॉलेज में फ़र्स्ट या सेकेंड ईयर दोनों में से कभी भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। मैंने ग्रेजुएशन के फ़र्स्ट ईयर में एनसीसी ज्वाइन किया था और ग्रेजुएशन कंप्लीट होने के साथ साथ मेरा एनसीसी के तीन इयर्स भी मेरे कंप्लीट हो गए थे, एनसीसी कंप्लीट हो गया था ग्रेजुएशन कंप्लीट होने के साथ साथ।
अब सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करते हैं कि एनसीसी ज्वाइन करने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहती है। तो एनसीसी ज्वाइन करने के लिए आप एक इंडियन सिटीज़न होने चाहिए, इंडियन या नेपाल सिटीज़न। एज लिमिट की बात करें तो मिनिमम 12 इयर्स एंड मैक्सिमम 26 इयर्स होने चाहिए। फिज़िकली फिटनेस ज़रूरी है, फिज़िकली फ़िट होने चाहिए आप। एनसीसी ज्वाइन कैसे करें? अगर आप स्कूल के स्टूडेंट हैं और एनसीसी ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसके लिए आप अपने प्रिंसिपल या टीचर से बात कर सकते हैं, जिसके बाद वो आपको एक एनसीसी फॉर्म फिल करवाएंगे। उसके साथ साथ आपको फ़िज़िकल फ़िटनेस भी देना होगा। और अगर आप कॉलेज के स्टूडेंट हैं तो आप अपने कॉलेज के एनसीसी ऑफिसर से एनसीसी ज्वाइन करने के लिए बात कर सकते हैं। अगर आपके कॉलेज में एनसीसी बटालियन नहीं है तो इस केस में आप किसी पास के यूनिट एनसीसी यूनिट में जाकर कांटेक्ट कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। एनसीसी के तीन इंपॉर्टेंट सर्टिफिकेट के बारे में जान लेते हैं, NCC A certificate, B certificate and C certificate. तो अगर आप फर्स्ट ईयर कंप्लीट करते हैं, एनसीसी की ट्रेनिंग लेते हैं फर्स्ट ईयर के बाद, तो आपको ए सर्टिफिकेट मिलता है। सेकेंड ईयर कंप्लीशन के बाद आपको बी सर्टिफिकेट मिलता है और थर्ड ईयर की ट्रेनिंग के बाद आपको सी सर्टिफिकेट मिलता है। लेकिन इसके लिए आपको एटलीस्ट दो कैंप करना ज़रूरी है, तीनों साल में दो कैंप करना ज़रूरी है। साथ ही आपको रिटन एंड प्रैक्टिकल दोनों एग्ज़ाम क्वालिफाई करना होगा, फिर आपको सी सर्टिफिकेट मिलेगा।
तो ये वीडियो आपके लिए ज़रूर हेल्पफुल रही होगी। इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको एक बार लाइक कर दें।